हेलो फ्रेंड्स, Mathematics यानी कि गणित में हम लोग कुछ और क्वेश्चंस को देखते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है जो सबसे पहला हुआ है, एक कमरे की लंबाई 30 मीटर, चौड़ाई 16 मीटर और ऊंचाई 12 मीटर है। इसके दीवारों को रंगने में 1.75 रुपीज़ प्रति वर्ग मीटर खर्च आता है। इसके पूरे दीवारों को रंगने में कितना खर्च पड़ेगा? ऑप्शन है आपका सत्रह सौ बत्तीस रुपया, अठारह सौ बत्तीस रुपया, उन्नीस सौ बत्तीस रुपया और दो हज़ार बत्तीस रुपया। तो ये क्वेश्चन है, तो इसको कैसे बनाते हैं इसको देखते हैं यहाँ पर। तो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि जो है कमरे का चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल होता है, चारों दीवारों का क्षेत्रफल जो होता है वह क्या होता है, तो वह होता है टू इंटू लंबाई गुणित ऊंचाई प्लस चौड़ाई गुणित ऊंचाई, ये होता है। ये मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। तो चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल होता है, कमरे में चार दीवार होते हैं, तो चार दीवार का जो क्षेत्रफल है वह इसका फॉर्मूला है। तो यहाँ पे सारी वैल्यूज़ को हम बैठा लेंगे आराम से। तो जो क्षेत्रफल हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, दो गुना लंबाई कितना दिया हुआ है, लंबाई तीस गुना ऊंचाई कितना दिया हुआ है बारह, फिर प्लस चौड़ाई दिया हुआ है सोलह, फिर ऊंचाई दिया है बारह। यहाँ पे आप सारे वैल्यू को देख सकते हैं। तो यहाँ से हम लोगों का जो एरिया निकलेगा वो कितना निकलेगा, ये हो गया अपना तीन सौ साठ और यह हो जाएगा हम लोगों का वन नाइन्टी टू। अब इसको हम लोग जोड़ लेंगे तो हो जाएगा two into five five two. अब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा हो जाता है ग्यारह सौ चार मीटर स्क्वायर। ये है हमारा चारों दीवारों का क्षेत्रफल, ये निकल गया। अब इसको हम लोगों को प्रति वर्ग मीटर में कितना खर्च आ रहा है, तो ये इतना खर्च आ रहा है, तो इसी को हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि खर्च बराबर यहाँ पे लिख सकते हैं, खर्च बराबर हो जाएगा ग्यारह जीरो चार गुना one point seven five rupees, ये हो जाएगा। तो जैसे हम लोग इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो यह हमारा बन के आ जाता है one nine three two rupees. तो यही है हमारा आंसर। और ऑप्शन नंबर आप देख सकते हैं कहाँ पर है, तो ऑप्शन नंबर सी में है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर सी आंसर हो जाएगा। तो इसको इस प्रकार से बनाना। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट हुआ है कि चार द्वारा का जो क्षेत्रफल होता है उसका फॉर्मूला आपको ध्यान रखना ये है, और इसके बाद में सारे वैल्यू को रख लेंगे तो आसानी से यह बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयताकार आकृति का क्षेत्रफल 500 वर्ग मीटर है, यदि इसकी लंबाई चौड़ाई से 25% अधिक हो तो इसकी लंबाई कितने मीटर होगी? ऑप्शन दिया हुआ है 20 मीटर, 25 मीटर, 16 मीटर और 30 मीटर। तो मान लेते हैं यह है हमारा एक आयत, नाम दे देता है इसको ए बी सी और डी। तो इसमें जो है ये चौड़ाई और ये हमारा, ये दोनों लंबाई हो जाते हैं। तो आयत की प्रॉपर्टीज़ के बारे में आप लोग सारी चीज़ों को देख सकते हैं, पिछले वीडियोज़ में प्लेलिस्ट में भी आप लोगों को मिल जाएगी। तो यहाँ पे जो है कि चौड़ाई से 25% अधिक है लंबाई, तो इसको कैसे बनाते हैं, तो इसको हम बनाते हैं। तो मान लेते हैं कि हम लोग क्या करते हैं, जो चौड़ाई है उसको हम लोग एक्स मान लेते हैं, तो फिर इसका लंबाई कितना हो जाएगा, तो लंबाई हो जाएगा एक्स का पच्चीस परसेंट ज़्यादा है, यानी कि एक सौ पच्चीस बटा हंड्रेड। जब इसको हम लोग सोल्व करते हैं तो ये हमारा आ जाता है five x by four metre. ये हो जाता है हमारा लंबाई और ये तो हमारा अभी चौड़ाई मान लिए हैं। अब यहाँ पे जो है क्षेत्रफल 500 मीटर है कह रहा है, यानी कि अब हमें मालूम चल गया है कि क्षेत्रफल कितना है। तो आयत का जो क्षेत्रफल है, आयत का क्षेत्रफल होता है क्या होता है, तो ये होता है लंबाई गुणित चौड़ाई, यानी कि एल इंटू बी होता है। और यह हमारा दिया हुआ है 500 मीटर। अब सारा वैल्यूज को यहाँ पे बैठा लेंगे हम लोग, चौड़ाई एक्स हो गया, तो इसको हम जैसे ही सोल्व करते हैं तो ये हमारा कट जाता है सौ। अब ये सीधे इधर 400 हो जाएगा और ये एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक्स बराबर वैल्यू हमारा निकल जाएगा 400 का रूट, तो ये हमारा हो जाएगा 20, यानी कि 20 आ गया हमारा एक्स, एक्स यानी कि चौड़ाई। अब जब चौड़ाई हमें मालूम हो गया तो लंबाई कितना निकलेगा, तो लंबाई हमारा निकल जाएगा, यहाँ पे वैल्यू बैठा देंगे, यानी कि five into twenty divide by four, तो ये हो जाएगा हमारा पाँच से मल्टीप्लाई। अब ये मल्टीप्लाई कर लेंगे तो पच्चीस ये मीटर हो गया। और यही हमारा लंबाई निकालने के लिए कहा था क्वेश्चन में भी आप देख सकते हैं। तो इसकी लंबाई क्या है, तो लंबाई हमारा हो गया ऑप्शन, अब आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो 25 मीटर है। तो आप यहाँ पे ऐसे इस प्रकार से इसको बना सकते हैं। तो यही है हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आयत की लंबाई 40% बढ़ा दी जाए तथा चौड़ाई 20% कम कर, ऑप्शन दिया हुआ है 20% बढ़ जाएगा, 20% कम हो जाएगा, 12% बढ़ जाएगा और 10% कम हो जाएगा। ये चार ऑप्शन दिए हैं। तो ये एक आयत का बात करें तो मान लेते हैं हमारा यह एक आयत है ए बी सी और डी। इसमें जो है कि लंबाई को है हमारा 40% बढ़ाना है और चौड़ाई को है 20% घटाना है, ये है। तो इसको हम लोग कैसे बनाते हैं इसके बारे में मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। तो यहाँ पे फिर भी मैं यहाँ इसको सोल्व करके दिखाता हूँ आपको किस प्रकार से बनेगा। तो इसको जो है सबसे पहले करना क्या है, जो बढ़ रहा है उसको लिख लेना है, उसके बाद फिर जो घट रहा है वो भी लिख लेना है, और ऊपर में अब हम लोगों को करना क्या है, ये प्लस रहेगा यहाँ पर, लेकिन जो बढ़ रहा है उसको पहले लिखते हैं चालीस, फिर इसको साथ में मल्टीप्लाई करते हैं और ये है माइनस क्योंकि ये घट रहा है तो ये ट्वेंटी हो जाएगा और नीचे में है सौ। अब ये इस प्रकार से इसको सॉल्व कर लेना है। तो ये जब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो ये हमारा बीस हो जाता है और इसको जब पूरी तरीके से सॉल्व करते हैं तो ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस इतना हो जाएगा आठ सौ और नीचे में सौ हो जाएगा। अब इसको हम लोग सोल्व करेंगे सिंपली तो ये दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि बीस माइनस आठ हो गया तो ये कितना हुआ, ये बारह। लेकिन हम लोग का वैल्यू जो क्या था ये बढ़ने वाला वैल्यू था, इसीलिए ये बारह परसेंट का क्या हो जाएगा, बारह परसेंट का बढ़ोतरी होगा। और ऑप्शन नंबर आप देख सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन नंबर सी जो है वो बारह परसेंट बढ़ जाएगा। ये है इसका सही उत्तर। तो इसको इस प्रकार से आप बना सकते हैं आराम से। इसके बारे में मैंने आप लोगों को वीडियोज़ में बता चुका हूँ, तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के सारी चीज़ों को देख सकते हैं। तो ये इसको इस प्रकार से बना लेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक रेलगाड़ी 150 मीटर लंबी है, यह मील के पत्थर को 15 सेकंड में पार करती है और समान लंबाई वाली दूसरी रेलगाड़ी जो विपरीत दिशा से आ रही है उसे 12 सेकंड में पार करती है। दूसरे रेलगाड़ी की गति क्या है? ऑप्शन दिया हुआ आपका 36 किलोमीटर प्रति घंटा, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, 50 किलोमीटर प्रति घंटा और 45 किलोमीटर प्रति घंटा। तो यह क्वेश्चन है और मैंने रेलगाड़ी से रिलेटेड जितने भी चीज़ें थी वो मैंने आप लोगों को बता चुका हूँ। तो यहाँ पे इसको कैसे सॉल्व करते हैं इसको देखते हैं। तो मान लेते हैं यह कोई एक ट्रेन है, ये इस प्रकार से जा रही है, ये ट्रेन वन हो गया और ये है एक मील का पत्थर। तो ये जो ट्रेन है वो इस मील के पत्थर को कितना सेकंड पार करती है? तो यह पंद्रह सेकंड में पार करती है, पंद्रह सेकंड में। और इसकी जो है ट्रेन की लंबाई है वो 150 मीटर है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और कोई एक दूसरी ट्रेन है, मान लेते हैं यह कोई एक दूसरी ट्रेन है और ये भी यहाँ पे कह रहा है साथ साथ समान लंबाई की है, तो इसका भी मतलब है कि 150 मीटर इस ट्रेन की भी लंबाई हो गई है। और ये जो ट्रेन है विपरीत दिशा से आ रही है, ये मील का पत्थर है और ये जो है दोनों ट्रेन आपस में जब पार करती हैं विपरीत दिशा से होते हुए तो ये 12 सेकेंड का समय लेती हैं, 12 सेकेंड का समय लेती है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं तो ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि जो दूरी होता है वो तो हम लोग का ऐड होता ही है, यानी कि दोनों ऐड कर लेंगे हम लोग तो 150 प्लस 150 मीटर तो हो जाएगा हमारा 300 मीटर की जो है बाद की कंडीशन में डिस्टेंस हो जाएगी। और यहाँ पे समय भी हम लोग का दिया हुआ है बाद के लिए 12 सेकेंड, ये बाद का समय दिया हुआ है, तो ये आपको ध्यान रखना है 12 सेकेंड। अब यहाँ पे देखते हैं कि मान लेते हैं क्या कि माना दूसरी ट्रेन का जो है, दूसरी ट्रेन की स्पीड यानी कि गति वो यानी कि स्पीड टू कर लेते हैं, तो ये हो गया हमारा एक्स मीटर प्रति सेकेंड, ये मीटर पर सेकेंड में लिया हुआ है। और हम लोग पहले निकालते हैं पहली ट्रेन की जो है गति वो कैसे निकलेगी, यानी एस वन जो है वो तो हम लोग यहाँ साफ साफ दिख जाएगा कि 150 मीटर है और ये पंद्रह सेकंड पार करती है, यानी कि यह खुद की लंबाई को ही यहाँ से पार करती है। तो हम लोग यहाँ से निकाल सकते हैं एक सौ पचास बट्टा पंद्रह तो बराबर हम लोगों का 10 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा हम लोगों का स्पीड वन, ये हो गया। और दूसरा कंडीशन में हम लोगों का दूरी निकल गया है 300 मीटर और बाद का जो समय वो 12 सेकंड है। तो अब हम लोग यहाँ से क्या करते हैं, यहाँ से हम लोग समय निकालते हैं। तो चलिए समय बराबर हो गया बाद के लिए समय दूरी बट्टा चाल होता है, हम लोगों को अच्छे से मालूम है। तो बाद के लिए जो समय था वो कितना था, 12 सेकंड समय था, 12 सेकंड। और दूरी कितना हो गया, तो दूरी हम लोग का 300 हो गया। और जो चाल होगा वो क्या हो जाएगा, जब दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है तो दोनों यहाँ पे देख सकते हैं आप अपोजिट डायरेक्शन में है, तो इसका जो स्पीड वो भी जुड़ जाएगा, speed one plus speed two यह जुड़ जाएगी, टोटल स्पीड बन जाएगी यहाँ पे। तो जब दोनों को जोड़ते हैं तो कितना हो जाता है, ये 10 हो गया और ये एक्स हो गया, यानी कि टेन प्लस एक्स, और ये कितना में है, ये मीटर पर सेकंड में है। इस प्रकार से आप देख लेंगे यहाँ पर। तो यहाँ पे हम कर सकते हैं टेन प्लस एक्स बराबर थ्री हंड्रेड बाई ट्वेल्व। तो इसको जैसे हम लोग करते हैं तो यहाँ से एक्स बराबर हम लोग को निकल जाएगा, ये हमारा काटने से पच्चीस आ जाएगा और ये है प्लस में तो इधर आने के बाद ये माइनस हो जाएगा। इस प्रकार से इसको कर लेंगे तो हमारा ये पंद्रह मीटर पर सेकेंड निकल जाएगा, जो कि हमने speed two x metre per second माना था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह मीटर पर सेकेंड आंसर आ गया है। तो यहाँ पे हम ऑप्शन देखिए छत्तीस, चौवन, पचास और पैंतालीस दिया हुआ है, ये किलोमीटर प्रति घंटा में दिया है। तो अब हम लोगों को इसको चेंज करना है, यानी कि हम लोग पंद्रह मीटर पर सेकेंड को अब चेंज करेंगे किलोमीटर प्रति घंटा में। तो हम लोग क्या करते हैं, तो ये जो है पंद्रह उसको हम लोग करते हैं अठारह बटा पाँच से डिवाइड करते हैं। ये आप लोगों को मैंने बताया हुआ है, तो ये काट देंगे हम लोग, तीन हो जाएगा। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे चौवन किलोमीटर प्रति घंटा, ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन के हिसाब से। अब ऑप्शन देख सकते हैं तो ऑप्शन नंबर बी है इसका राइट आंसर। ये इस प्रकार से इसको बनाएंगे। तो मैंने इसके बारे में पूरी जानकारी को बताया हुआ है, तो आप लोग जा करके प्लेलिस्ट में सारी चीज़ों को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति स्थान ए से बी तक की दूरी पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जाता है और चार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वापस आ जाता है, तो उसकी औसत चाल क्या होगी? ऑप्शन दिया हुआ है पैंतीस बट्टा नौ किलोमीटर प्रति घंटा, चालीस बट्टा नौ किलोमीटर प्रति घंटा, छियालीस बट्टा नौ किलोमीटर प्रति घंटा और पचास बट्टा नौ किलोमीटर प्रति घंटा। ये चार ऑप्शन दिए हैं। तो ये है एक व्यक्ति जो है ए से बी तक की जाता है, ए से बी मान लेते हैं यह बिंदु ए है और यह बिंदु बी है, तो ये जो डिस्टेंस है वह मान लेते हैं हम लोग डी है, डिस्टेंस दिया हुआ नहीं है। तो ये जब जाती है तो उस समय जाता है ये आदमी, तो ए यहाँ पे है पाँच किलोमीटर प्रति घंटे से जाता है और जब वो आता है तो यह चार किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वापस आ जाता है। जब यहाँ पे जाना और आना यानी कि डिस्टेंस दोनों समय में बराबर है, यानी कि डिस्टेंस बराबर है यहाँ पर जाने के लिए भी और आने के लिए भी, तो उस समय हम लोग क्या करते हैं, औसत चाल के लिए जो फॉर्मूला होती है वह होता है टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई होता है ये औसत चाल का फॉर्मूला जब डिस्टेंस समान होती है तब। अब यहाँ पे हम लोगों को वैल्यू रख देना है तो हम लोगों का आसानी से यह बन जाएगा। तो अब इसको टू इंटू एक्स कितना है फाइव और वाई कितना हो गया four divided by five plus four, तो ये हम लोग सोल्व कर लेंगे। तो दस into four forty by nine, ये क्या हो गया, ये किलोमीटर प्रति एच आर में हो गया क्योंकि ये उसी में दिया हुआ है। तो अब यहाँ ऑप्शन देखते हैं तो ऑप्शन नंबर बी जो है वह चालीस बटा नौ किलोमीटर प्रति घंटा जो कि यहाँ पर भी आया हुआ है, तो यही हमारा राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। तो इसको इस प्रकार से हम लोग सोल्व कर लेंगे, जब डिस्टेंस समान रहेगा, जाना और आना रहेगा, तब जाके इसको ऐसे ही बना लेना है। औसत चाल का जो फॉर्मूला है इसी से। अगला क्वेश्चन है, एक त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात तीन अनुपात पाँच अनुपात सात है और इसकी परिधि तीस सेंटीमीटर है। त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजा की लंबाई सेंटीमीटर में है। छः सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर और सोलह सेंटीमीटर, ये चार ऑप्शन दिए हैं। तो इसको हम लोग भी आसानी से बना सकते हैं। तो मान लेते हैं यह एक त्रिभुज है जिसमें जो भुजा का अनुपात है वो कितना दिया हुआ है, तो ये थ्री फाइव और सेवन दिया हुआ मान लेते हैं, तो अनुपात में है तो इसको हम लोग एक्स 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 ये हम लोग इसके साथ में कर सकते हैं। तो इसको क्या करना है कि परिधि दिया हुआ तीस सेंटीमीटर और परिधि जो होता है वो क्या होता है त्रिभुज का, तो वो परिधि जो होता है वो तीनों भुजाओं का योग होता है, तीनों भुजाओं का योग होता है, ये होता है। तो हम लोग इसको सीधे सीधे सिंपली यहाँ पे जोड़ भी सकते हैं, तो सात और तीन दस, दस और पाँच पंद्रह, तो ये पंद्रह एक्स बराबर क्या हो जाएगा, परिधि तीस सेंटीमीटर दिया हुआ है तीस, तो एक्स बराबर हम लोगों का दो निकल जाएगा, ये एक्स बराबर दो। अब इसको हम लोगों को क्या करना है, जिसका निकालने के लिए उसी को हम लोग सीधे सीधे मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ पे जो है सबसे बड़ी भुजा की लंबाई, तो यहाँ पे भी आप वैल्यू से देख सकते हैं कि जो सबसे बड़ी भुजा जो दिख रही है वो हम लोगों का सेवन एक्स दिख रही है, तो सेवन के साथ में इसको सिंपली मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी सेवन इंटू एक्स का वैल्यू कितना टू, ये कर देंगे तो चौदह सेंटीमीटर हमारा आंसर निकल जाएगा। ये ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर है। तो यहाँ पे अगर सबसे छोटी बोलती, यहाँ पे क्वेश्चन के हिसाब से अगर सबसे छोटा बोलता तो हम लोग क्या करते, सबसे छोटा जो था थ्री था, थ्री के साथ में टू मल्टीप्लाई करते तो सिक्स सेंटीमीटर हो जाता, तो ये हो जाता उस समय आंसर। यानी कि आपको जिसका निकालने के लिए कहेगा उसका आप कर सकते हैं। तो ये जो है सबसे बड़ी भुजा की जो लंबाई है वो निकल गया हम लोग का चौदह सेंटीमीटर। तो इसको इसी प्रकार से बना सकते हैं क्योंकि ये सिंपली इसको जोड़ लेना है, सात तीन दस पाँच पंद्रह, पंद्रह एक्स बराबर थर्टी कर लेंगे, फिर उसके बाद हम लोग को सारी चीज़ें आसानी से बन जाएगी। अगला क्वेश्चन है, एक गाय चालीस मीटर लंबे और चौबीस मीटर चौड़े आयताकार घास के मैदान के एक कोने पर गाड़ी गई खूंटी से चौदह मीटर लंबी रस्सी से बांधी हुई है, गाय कितने क्षेत्र तक चर सकती है? ऑप्शन दिया हुआ है एक सौ चौवन मीटर पर, एक सौ चौवन मीटर स्क्वायर, तीन सौ आठ मीटर स्क्वायर, दो सौ चालीस मीटर स्क्वायर और चार सौ अस्सी मीटर स्क्वायर ये दिया है। तो यह है एक आयताकार घास का मैदान कहाँ है, तो हम लोग मान लेते हैं यह एक आयताकार घास का मैदान है। इसके एक खूंटी पर, मतलब यहाँ एक कोना पर एक गाड़ी की खूंटी है, यहाँ पे खूंटा किया हुआ है। अब यहाँ पर चौदह मीटर लंबी रस्सी से बांधा हुआ है, लेकिन इसका जो लंबाई और चौड़ाई दिया हुआ है, तो ये हमारा लंबाई हो गया चालीस मीटर और चौड़ाई हो गया चौबीस मीटर, यानी कि ये भी हमारा चालीस मीटर हो जाएगा और ये भी हमारा चौबीस मीटर हो जाएगा। ये दोनों बराबर होते हैं आपस में। ये आयत के गुण में मैंने आप लोगों को आयत का प्रॉपर्टीज में बताया हुआ है। तो यहाँ पे है एक गाय और इसको जो है चौदह मीटर की एक लंबी रस्सी से, यानी कि ये हमारा चौदह मीटर का एक लंबी रस्सी है। तो इसको हम लोग इस प्रकार से घुमाते हैं ऐसे, तो ये कुछ इस प्रकार से यह बनेगा, यानी कि ये वृत्त बनेगा, लेकिन जिसका त्रिज्या रहेगा चौदह मीटर इधर भी और चौदह मीटर इधर भी, यह हो गया। तो ये हमारा इसका आर हो गया चौदह मीटर, क्योंकि गाय यहाँ से बंधा हुआ है तो ये केवल इसी जगह पर चल सकती है, यानी कि ये जो मैं काला कर दे रहा हूँ यहाँ पे ये, तो यही इलाका में ये चल सकता है। तो ये क्या बन जाता है हम लोगों का, ये बन जाता है त्रिज्याखंड बन जाता है, वृत्त का एक यहाँ पर एक भाग है त्रिज्याखंड। तो अब यहाँ पर त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है ये मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल निकालेंगे तो हम लोगों का गाय का जो चर सकने वाला भाग होगा वही निकलेगा। तो त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल होता है हमारा थीटा बट्टा तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर, यह होता है, मैंने आप लोगों को बता चुका हूँ। तो आप वृत्त वाले चीज़ों को देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर के। तो यहाँ पे है थीटा कितना जाएगा, यहाँ पे तो 90 डिग्री बनेगा क्योंकि ये आयत भी है और यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बन रहा है, तो इतना। फिर पाई का वैल्यू हम लोग बाईस बटा सात रख लेंगे। आर कितना निकल जाएगा क्योंकि ये हमारा आर हो जाता है तो फोर्टीन इंटू फोर्टीन ये हो गया। अब इसको हम सिंपली से सोल्व कर सकते हैं तो चार हो गया, ये दो, ये से फिर ये दो, तो ये हमारा ग्यारह। अब ये ग्यारह इंटू फोर्टीन ये हम लोगों का फाइनली निकल गया है कटने के बाद में। तो इसको जैसे सॉल्व करते हैं तो ये हमारा वैल्यू निकल गया था एक सौ चौवन मीटर स्क्वायर। तो यही हमारा आंसर है। और ऑप्शन नंबर आप देख सकते हैं ए में है यह 154 मीटर स्क्वायर। तो यही है गाय का जो चर सकने वाला भाग है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है सबसे इंपॉर्टेंट है कि त्रिज्याखंड का जो क्षेत्रफल है उसी को निकालना है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है थीटा बटा तीन सौ साठ इंटू पाई आर स्क्वायर, तो यही है हमारा आंसर इससे थ्रू से 154। अगला क्वेश्चन है, राम की आयु श्याम की आयु से दोगुनी है और सुरेश की आयु से आधी है, यदि उनकी आयु का योग सत्तर हो तो राम की आयु कितनी होगी? ऑप्शन दिया हुआ है तीस वर्ष, चालीस वर्ष, दस वर्ष और बीस वर्ष। तो ये एज रिलेटेड प्रॉब्लम है, एज से यानी आयु वाले संबंधित प्रश्न है, तो इसके बारे में भी मैंने आप लोगों को बता चुका हूँ, तो कैसे बनाना है वो सब सारी चीज़ें आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले क्या दिया है उसके हिसाब से हम लोग सारा चीज़ को सेट करते हैं। तो राम की जो आयु होगी वो श्याम की आयु से दोगुनी होगी। मान लेते हैं यह राम है, ये हमारा श्याम है और, और एक है हमारा सुरेश। तो सुरेश को हम लोग मान लेते हैं ये हो गया हमारा सुरेश। तो यहाँ पे जो है राम के बारे में कहा गया है कि श्याम की आयु से दुगुनी है कह रहा है। तो मान लेते हैं हम लोगों का जो है श्याम की जो आयु है, इसका जो वर्तमान आयु कितना है श्याम का मानते हैं हम लोग, तो ये एक्स वर्ष है, ये हो गया हम लोग वर्तमान में जब बात करते हैं तो इसके हिसाब से हम लोग देखते हैं तो राम की आयु क्या होगी, श्याम से दुगुनी होगी, यानी कि राम का हो गया टू एक्स वर्ष हो गया, ये वर्तमान में हो गया। और इसी राम की आयु जो है सुरेश की आयु से आधी है, तो राम की जो आयु होगी इससे आधी होगी, यानी सुरेश का जितना है उससे आधा होगा। तो हम इसको इसे भी तो बोल सकते हैं कि राम से ये दुगुना होगा, ये भी तो है क्योंकि इससे ये आधा, तो यहाँ से अगर हम देखते हैं इसको तो ये दुगुना हो जाएगा। तो इसका अगर दोगुना करते हैं तो ये हमारा कितना निकल जाएगा, फोर एक्स निकल जाएगा। और अब यहाँ पे देख लीजिए आप कि सुरेश की ऐसी आधी है या नहीं है, तो चार एक्स में अगर बट्टा टू करेंगे तो ये टू एक्स निकल जाएगा। तो हम लोगों का ये सारी चीज़ें निकल गई है। अब कह रहा है कि आयु का योग ही के बारे में कह रहा है, यानी कि ऐड करना है, यानी फोर एक्स, टू एक्स और एक्स, इसको अगर हम लोग ऐड कर लेते हैं तो ये क्या होता है हम लोगों का four x plus two x plus x, तो ये हमारा हो जाता है सेवन एक्स। और इसी सेवन एक्स के बराबर यहाँ पे बात कर रहा है कि उनकी आयु का योग, ये सारे उम्र हैं तो इन्हीं का योग हो गया हम लोगों का सत्तर। तो हम लोग बोल सकते हैं कि सेवन एक्स बराबर सेवेंटी है, तो एक्स बराबर हम लोगों का आ जाएगा टेन।
ये एक्स बराबर टेन आ गया। अब इसमें से किसका कह रहा है निकालने के लिए, तो राम का कह रहा है। तो राम का अब हम लोग देख सकते हैं यहाँ पे टू एक्स है, तो यहाँ पे राम का आयु यानी राम की आयु हम लोगों को क्या है, तो ये टू एक्स है। अब वैल्यू को हम लोग रख लेंगे टू इंटू टेन, तो ये हम लोगों का बीस वर्ष हो जाएगा ये। अब ऑप्शन देखिए यहाँ पर कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर डी है इसका यहाँ पर, तो यही है हमारा सही उत्तर। तो इस प्रकार से हम इसको निकाल सकते हैं राम की आयु। इसके बाद हम लोगों को जिसका कहता सुरेश का कहता था सुरेश का निकाल लेते हैं, श्याम का कहता था श्याम का निकाल लेते, लेकिन हम लोगों को यहाँ राम का कहा था तो हम लोग इसका राम का आयु निकाल लेंगे। तो इस प्रकार से हम लोग इस क्वेश्चन को बना लेंगे। तो आप लोगों को जो है प्लेलिस्ट में जा कर के सारे वीडियो को आप लोग देख सकते हैं, मैथ से रिलेटेड मैंने जितनी भी चीज़ें बताई है वो आप लोग देख लेंगे, तो आप लोगों को सारी चीज़ें आसानी होगी। तो दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही हम लोग कुछ और वीडियोज़ में देखेंगे मैथ्स के क्वेश्चंस को, तो आप लोग चैनल के साथ में बने रहें।